Hello friends, welcome to mathsbrac. Subscribe button पर क्लिक कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना और फिर इस पर क्लिक कर लेना, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
Hello friends, welcome back to my channel Mathbrac. हमारी सीरीज़ चल रही थी ctet july2019 के maths के क्वेश्चन की, जो कि पेपर टू के हैं, ठीक है। तो आज का हमारा क्वेश्चन है, क्या दिया है ये क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश में सेम ही है, बस क्या है इसमें H C F, H C F को हिंदी में क्या कहते हैं, महत्तम समापवर्तक। अभी बताऊंगी क्या होता है, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया है, इफ़ यदि x की वैल्यू आपको ये दी है, y की वैल्यू ये दी है, z की वैल्यू ये दी है, तो आपको पूछा है x y z, x y z का एच सी एफ यानी महत्तम समापवर्तक क्या होगा। पहले हम समझ लेते हैं कि एच सी एफ होता क्या है, ठीक है। एच सी एफ का पूरा नाम होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अगर आप जानते होंगे फैक्टर क्या होता है, फैक्टर को हिंदी में कहते हैं गुणनखंड। जैसे कि आपने पाँच लिखा, पाँच का गुणनखंड क्या हो सकते हैं, एक गुना पाँच, एक और पाँच क्या है, पाँच के गुणनखंड है। इसी तरीके से आपने चार लिखा, चार के फैक्टर क्या आए, दो गुना दो, दो और दो क्या हो गया इसके गुणनखंड। छः लिखा, छः को क्या लिख सकते हो, दो गुना तीन गुना एक, दो तीन एक, छः के क्या है गुणनखंड। तो यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, फैक्टर यानी एक्स वाई और जेड की जो वैल्यू हमें दे रखी है, इसमें से क्या निकालना है, हमें फैक्टर निकालना है। बट कौन सा फैक्टर निकालना है, कौन सा गुणनखंड निकालना है जो कि हाईएस्ट और कॉमन हो, ठीक है। इनका गुणनखंड निकालना, ये बात आपको समझ आ गई। कौन सा निकालना है जो कॉमन हो, इसमें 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 कॉमन होना चाहिए, मतलब इसमें भी हो, इसमें भी हो, इसमें भी हो, और हाईएस्ट मतलब वो सबसे बड़ा गुणनखंड हो। इसका भी होना चाहिए, इसका भी होना चाहिए, और वही नंबर इसका भी गुणनखंड होना चाहिए। इसी को ही हम क्या कहते हैं, महत्तम समापवर्तक कहते हैं। अब देखते हैं कि हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, आपको क्या करना है, देखो टू इसमें है, थ्री इसमें है, फाइव एंड सेवन, चार नंबर आपके पास है। कौन कौन से, two three five and seven. अब देखो वाई में भी है ये two three five seven, Z में भी है two three five seven, common है। कॉमन नंबर आपको क्या निकालना था, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। कॉमन है, क्या क्या कॉमन है, टू थ्री फाइव सेवन, इन तीनों में आ रखा है, कॉमन हमें पता चल गया। फैक्टर है ये तीनों, ये चारों नंबर इसके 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 अंदर आ रहे हैं, इनके गुणनखंड है हैं क्योंकि मल्टीप्लाई में भाई आ रखे हैं, गुणा में आ रखे हैं, तो गुणनखंड हुए हैं चारों नंबर, फैक्टर भी है कॉमन भी है। बट हमें क्या निकालना, हाईएस्ट। अब हम हाईएस्ट निकालने के लिए क्या करते हैं, ठीक है, हमें कहा है हाईएस्ट, लेकिन हम करेंगे क्या इसमें, देखो टू की पावर कितनी है, थ्री, टू की पावर कितनी है, टू, टू के ऊपर जो छोटा सा टू लिखा है इसका मतलब क्या है, टू को दो बार गुना किया गया है, ये दो लिखा है तो दो बार गुना किया गया है, तीन लिखा है तो तीन बार गुना कर दिया दो को, ठीक है। टू की पावर थ्री ऐसे इसको पढ़ते हैं, दो की घात दो या दो की घात तीन। अब देखो टू की पावर यहाँ थ्री है, टू की पावर टू है, टू की पावर फोर है। आपको क्या करना है, एचसीएफ निकालने के लिए, महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए two into three into five into seven, ये चारों नंबर तो कॉमन है, कॉमन लिख लिए पहले, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, कहा तो हमें हाईएस्ट है, लेकिन हमें क्या निकालना, लेकिन हमें क्या निकालना होगा इसके अंदर, पावर जो हम हमारे पास ये जो पावर है ना, ये हमें कम से कम रखनी है। यहाँ तीन है, यहाँ दो है, यहाँ चार है, कम कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो ये लिखो टू की पावर टू। अब थ्री में देखो थ्री टू फिर थ्री है फिर फोर, कम कहाँ है, यहाँ है, तो ये लिखेंगे। फाइव, यहाँ पे थ्री है, यहाँ फोर है, यहाँ टू है, कम ये है, ये लिखेंगे। सेवन, सेवन में क्या है, थ्री थ्री फाइव, तो इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री है, कम तो यही है, ये तो ज़्यादा हो गई, तो थ्री चाहे ये लिख लो चाहे ये वाला लिख लो, दोनों में से कोई भी एक लिख लो, ये आ गया, ठीक है। अभी बताऊंगी कि हाईएस्ट कहाँ हाईएस्ट और हमने लोवेस्ट क्यों ली है, अभी बताऊंगी, ठीक है। तो ये आ गया आपका एचसीएफ। अब हम ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन हमें क्या क्या दे रखे हैं। चार ऑप्शन हमें ये दे रखे हैं, इन चारों में से कोई एक हमारा आंसर होगा। आंसर हमारा ये है। अब इसको इस तरह की फॉर्म में बनाना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पहले आपको क्या दिख रहा है, सात देखो, सात की पावर कितनी है, तीन, तो सात की पावर चार नहीं हो सकता, सात की पावर पाँच नहीं हो सकता, या तो ये आंसर होगा या ये वाला आंसर होगा। अब ये तो थ्री थ्री है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, थर्टी की पावर थ्री, थर्टी की पावर टू, आपको सिर्फ ये चेक करना है इसके अंदर थर्टी की पावर टू है या थ्री है। कैसे चेक करोगे, ये तो हमारा चला गया, इसको तो भूल जाओ। अब इन तीनों को देखो, टू की पावर टू, थ्री की पावर टू, फाइव की पावर टू। अब इसको क्या कर सकते हो, जब आपको पावर सेम दिखाई दे रही हो, पावर सेम दिखाई दे रही हो और सारे नंबर अलग अलग हैं लेकिन मल्टीप्लाई में है, तो इन नंबर्स की गुणा कर दो। पाँच या पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस की पावर दो। क्या करते हैं, जब भी नंबर लिखे हुए हैं लेकिन पावर सेम है, ये जो ऊपर घात है ये सेम है, सारे नंबर गुणा में हैं, तो हम क्या करते हैं, इन नंबर्स की गुणा कर देते हैं। तो वही मैंने किया है, दो तिया छः, छः पंजे तीस, तीस आया, घात कितनी थी, पावर कितनी थी, दो, तो दो ही लिखा, यानी इसका मतलब क्या है आपका, तीस की पावर दो और सात की पावर तीन ये है। तो आंसर क्या हो गया आपका, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हमने कहा था हाईएस्ट, हमने लोएस्ट क्यों लिया है, ठीक है। हमने एक बात समझो, हमने पावर लोएस्ट ली है, फैक्टर लेना है हमें सबसे बड़ा, ठीक है। तो आपकी पावर जो है वो हमें लोएस्ट लेनी पड़ेगी, क्यों, क्योंकि क्योंकि जैसे आपको फोर एंड एट का एचसीएफ अगर पूछा जाए तो आप क्या करोगे, एचसीएफ मतलब सबसे बड़ा वो नंबर जो इसको भी इसको भी डिवाइड कर सके। तो फोर और एट को कौन सा ऐसा नंबर होगा जो डिवाइड करेगा, फोर, इसको भी इसको भी सबसे बड़ा नंबर तो यही है जो इन दोनों को डिवाइड करेगा। अगर मैं इसको गुणनखंड की तरह लिखूं, फोर को क्या लिखा, टू की पावर टू लिख सकती हूँ। फोर को क्या लिखा, टू इंटू टू यानी कि टू की पावर टू। एट को क्या लिखेंगे, दो गुना दो गुना दो यानी दो की घात दो को तीन बार लिखा है, दो की घात तीन। ये हमारा फोर हो गया, ये हमारा एट हो गया। अब एचसीएफ पूछा है हमें, फोर और एट का एचसीएफ पूछा है, तो कैसे निकालेंगे, हमें क्या करना है, हमें पता है एचसीएफ मतलब वो सबसे बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड करे, इन दोनों को डिवाइड करेगा यानी चार को और एट दोनों को डिवाइड करे, तो ऐसा नंबर तो चार ही है, ठीक है। अब हमें इतना पता है, हम इससे कैसे निकाल सकते हैं, हमें क्या करना है, जो पावर है वो कम से कम लेनी है, टू इसमें भी है इसमें भी है। पहले तो कॉमन नंबर लिखना है, उसके बाद क्या करना है, घात देखनी है, इसमें दो है इसमें तीन है, कम घात वाला आंसर लेना है। दो की पावर दो यानी दो गुणा दो यानी कि चार, तो आंसर कितना है चार। इसलिए हमें पावर कम लेनी है, क्योंकि जब आप पावर कम लोगे तो वो क्या आएगा, आपका एक फैक्टर बनेगा। और क्योंकि आपके पास दो की पावर दो है, दो की पावर दो इसको डिवाइड कर देगा, दो की पावर दो इसको भी डिवाइड कर देगा, दो की पावर दो इसको भी डिवाइड कर देगा, है ना। लेकिन अगर आप दो की पावर तीन लेते हो, इसको तो कर देगा डिवाइड, इसको भी कर देगा, क्योंकि दो की पावर तीन से दो की पावर चार डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दो की पावर दो को, दो की पावर दो को आप दो की पावर तीन से कैसे डिवाइड करोगे, कर ही नहीं पाओगे। कितना आएगा ये, दो गुना दो, नीचे क्या है दो गुना दो गुना दो, दो ये तो चला गया, लेकिन वन बाई टू नीचे बचता है, बच जाता है, तो ये क्या हुआ, नहीं कर सकते ना डिवाइड, तो यही बात है। इसलिए हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर मतलब सबसे बड़ा वो नंबर निकालना होता है जो इस पूरे नंबर को डिवाइड करे, इसको भी डिवाइड करे और इसको भी डिवाइड करे। उसके लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हम इनमें कॉमन नंबर देखेंगे, कॉमन गुणनखंड देखेंगे, दो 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 है, तीन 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 है, पाँच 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 है, सात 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 है, तो उनको हमने लिख लिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो पावर जो सेम नंबर है, ये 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 पावर कम लेनी है, इसकी तीन है, दो है, चार है, लेकिन हमें पावर कम वाला नंबर लेना है दो, क्योंकि ये जो नंबर है इसको भी डिवाइड कर सकता है, इसको भी कर सकता है, इसको भी कर सकता है। जैसे ही मैं दो की पावर तीन लेती हूँ तो इसको डिवाइड कर देगा, इसको नहीं करेगा और इसको करेगा, इसको नहीं करेगा, इसलिए वो नंबर हम नहीं ले सकते। हमें सिर्फ वो सबसे बड़ा नंबर लेना है, महत्तम समापवर्तक वही होता है जो इन तीनों नंबर्स को डिवाइड कर सके, ठीक है। इसलिए हमें यहाँ पर पावर कम लेनी पड़ती है, ठीक है। I hope ये आपको समझ आ गया होगा। तो आज का क्वेश्चन है हमारा, क्या दिया है, five two two seven two, five two two seven two, ये किसके लिए दिया है, इस इन ये क्वेश्चन आपको दे रखा है, जहाँ पर आपको कहा है P Q R prime numbers हैं। P Q R prime number का होने का मतलब क्या है, जैसे दो, दो के फैक्टर क्या हैं, गुणनखंड क्या है, एक और दो, या तो एक होगा या वो खुद होगा। तो ऐसे जितने भी नंबर होते हैं जिनके गुणनखंड या फैक्टर या तो एक हो या फिर वो खुद ही होता है, तो उसे क्या कहते हैं, प्राइम नंबर। जैसे तीन, एक गुणा तीन, गुणा करके लिखना है तो गुणनखंड कहलाएंगे, गुणा करके लिख सकते हैं जिन नंबर को ये गुणनखंड हो गए, ठीक है, फैक्टर हो गए। तीन को एक या तीन लिख सकते हैं, ये भी प्राइम अभाज्य संख्या है। जैसे पाँच, पाँच को क्या लिख सकते हो, एक गुणा पाँच, तो पाँच यानी एक और पाँच, सिर्फ यही दो नंबर है जिनको इसमें मतलब या तो एक, मतलब या तो एक में लिखा जा सकता है या फिर इसके खुद के नंबर में लिखा जा सकता है। इसका मतलब क्या है, इस तरह के नंबर जो होंगे वो क्या होंगे आपके प्राइम या अभाज्य संख्याएं होंगे। तो इसके जो गुणनखंड हैं, मतलब ये जो नंबर है एक ऐसे नंबर्स को गुणा करके आया है जिनका गुणनखंड या तो एक है या फिर वो खुद है, बस। तो ऐसे नंबर हमें लिखने हैं। अब हमें इसमें लास्ट में टू दिखाई दिया है तो इसका मतलब है ये टू से डिवाइड हो सकता है। तो पहले हमें इसके गुणनखंड करने होंगे। गुणनखंड करने के लिए हम क्या करते हैं, फाइव टू टू सेवन टू, गुणनखंड करने का तरीका ये होता है, ठीक है। लास्ट में टू दिखा, जिसमें भी लास्ट में zero two four six eight दिखाई दे वो हमारे टू से डिवाइड हो सकते हैं। ये डिविजिबिलिटी में कराऊंगी, अभी बस इतना समझो। इसमें लास्ट में टू दिख रहा है तो ये टू से डिवाइड हो सकता है, तो टू से डिवाइड करो, टू टू जा फोर, कैरी वन बचा, वन और टू ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू थ्री जा, फिर जीरो लगाएंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट। ये तो सबको आता होगा। टू, ये सिक्स कितनी बार जाएगा, थ्री बार, फिर फाइव आया, टू टू जा फोर, फोर चला गया ना, एक बचा, एक और तीन तेरह, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व इसमें से गया, एक बचेगा, कितना है फोर्टीन, तो टू सेवन जा फोर्टीन। अब देखो टू, अब ये टू से नहीं हो सकता, टू कितनी बार आया, एक दो तीन चार, तो टू की मल्टीप्लाई कितनी बार है, चार बार, ठीक है। अब अब थ्री टू सिक्स सेवन को हम किससे डिवाइड कर सकते हैं, तीन से करके देखते हैं। तीन एकम तीन, तीन अठा चौबीस, तीन नम सत्ताईस, वन ज़ीरो एट नाइन आ गया, ठीक है। अब वन ज़ीरो एट नाइन को फिर आगे करके देखते हैं, तीन तिया नौ, तीन छः अठारह, तीन तिया नौ, तीन एकम तीन दूनी तीन एकम ग्यारह। अब एक सौ इक्कीस क्या होता है, ग्यारह गुना ग्यारह होता है, ये आ गया, ठीक है। तो इसमें आपको क्या फैक्टर पता चले, दो की गुणा तो चार बार हो रही है, तीन की गुणा कितनी बार हो रही है, एक दो तीन, तीन की गुणा कितनी बार हो रही है, एक दो तीन, तो तीन की गुणा लिख दी तीन बार गुणा। ग्यारह की गुणा कितनी बार हो रही है, दो बार, तो ग्यारह की गुणा हो रही है दो बार। इतना समझ में आया, ये आपको करना आना चाहिए, ठीक है, बहुत ही बच्चों वाली चीज़ है। सिंपली कुछ नहीं, इससे इस नंबर को डिवाइड करना है और डिवाइड करके जो आता है ना वो हम यहाँ लिख देते हैं बस।
अब हमें क्या करना है, देखो इस नंबर को हम ये लिख सकते हैं और इसी नंबर को हम ये भी लिख सकते हैं, तो इसका मतलब ये और ये वैल्यू तो बराबर होंगी, यानी कि टू की पावर फोर इंटू थ्री की पावर थ्री इंटू इलेवन की power two is equals to P की पावर टू इंटू क्यू की पावर थ्री इंटू आर की पावर फोर होगी। ठीक है, अब देखो थ्री की पावर थ्री है, ऊपर थ्री घात तीन है, यहाँ पे घात किसकी तीन है, क्यू की घात तीन है, मतलब ये और ये बराबर होने चाहिए, यानी कि क्यू की वैल्यू आपकी तीन है। ठीक है, अब देखो दो घात में दो किसके हैं, यहाँ तो है नहीं, यहाँ पर है, तो ये वाला जो है इसके बराबर होगा, तो p की पावर दो, ग्यारह की पावर दो, p किसके बराबर हो गया, ग्यारह के। अब देखो दो की घात चार, r की घात चार, तो ये चार है, ये चार है, अगर ये r है तो ये दो है, मतलब ये r क्या होना चाहिए, दो होना चाहिए, तो r की वैल्यू दो। ये हमें पता चल गया, यही हमें निकालना था, पी क्यू आर की वैल्यू निकालनी थी। इसके बाद एक और चीज़ दी है वो हमें निकालनी है जो आपको क्वेश्चन में दिख रही है, ये वैल्यू आपको निकालनी है। तो कैसे करेंगे, टू पी की वैल्यू कितनी है ग्यारह, टू के साथ पी गुणा में है तो पी दो गुणा ग्यारह प्लस क्यू, क्यू की वैल्यू तीन है, माइनस आर, आर की वैल्यू दो है। बस पहले हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो दो गुणा ग्यारह बाईस प्लस तीन माइनस दो एक, बाईस और एक तेईस, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है।